नमस्कार दोस्तों, let's grow upper channel में आप सभी का स्वागत है। लेखपाल मेंस एग्जाम के अपार सफलता बैच के बाद आज से हम पीईटी 2022 के लिए एक शानदार शुरुआत करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उनकी बात कर रहा हूं, जितना भी प्रैक्टिस सेट कराया था उसी से मैथ्स के 25 प्रश्न पूछे गए हैं। कहने का मतलब ये है कि उसी पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक इसी तरह पीईटी के लिए syllabus के अनुसार सारा टॉपिक बताऊंगा। इसके लिए सबसे पहले हम पीईटी के syllabus को देख लेते हैं, उसके बाद उस पर कौन-कौन से टॉपिक हैं जिस पे अधिक ध्यान देने की ज़रूरत है ताकि आपका पीईटी में 99 से अधिक परसेंटाइल, परसेंटाइल आ सके, इस पे हम बात करेंगे। तो चलिए syllabus पर बात किया जाए। syllabus जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इसमें स्टैटिक्स के क्वेश्चन है, यानी प्रश्नों की संख्या जो होगी पीईटी में वो 100 क्वेश्चन होंगे और पूर्णांक 100 नंबर के होंगे और परीक्षा की अवधि जो होगी वो 2 घंटे की होती है। तो इसमें भारतीय इतिहास है, भारतीय इतिहास से 5 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी इसमें 5 क्वेश्चन होंगे। ठीक, इसमें देखिए सिंधु घाटी की सभ्यता, वैदिक सभ्यता, आप देख लीजिएगा। इसमें जब हम पढ़ाएंगे तो इसको एक एक करके सारा क्लियर करते चलेंगे और आपको इससे संबंधित प्रश्नों का संग्रह जो है वो प्रोवाइड कराते चलेंगे। आगे चलिए, उसके बाद है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इसमें से 5 क्वेश्चन बनेंगे 5 नंबर के। ठीक, नेक्स्ट है भूगोल, जियोग्राफी से भी 5 नंबर के क्वेश्चन आएंगे और वो 5 क्वेश्चन होंगे। ऐसे देखा जाए तो आगे चलते हैं, इसमें भारतीय अर्थव्यवस्था है, इससे भी 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन, इससे भी 5 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी 5 प्रश्न होंगे। ठीक, उसके बाद सामान्य विज्ञान है, छठा, सामान्य विज्ञान से भी 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 5 नंबर के, और इसी की बात हम कर रहे हैं। इसमें हम सबसे पहले लेके आएंगे प्रारंभिक भौतिक विज्ञान। इस सामान्य विज्ञान में लगभग 1800 प्रश्नों का संग्रह लेके आएंगे, जिसके बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, यानी इन्हीं 1800 प्रश्नों का जो संग्रह है उसी से इन तीनों टॉपिकों में क्वेश्चन आ जाएंगे, आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम कल से जो वीडियो प्रोवाइड कराएंगे वो भौतिक विज्ञान के लगभग 600 क्वेश्चन बताएंगे। उसके बाद इसको 3 पार्ट में हम समाप्त कर देंगे। प-, पहला रहेगा भौतिक विज्ञान, दूसरा रसायन विज्ञान, तीसरा जीव विज्ञान। वैसे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी नेक्स्ट जो है वो प्रारंभिक अंक गणित है। इसमें जो भी टॉपिक दिए गए हैं इनमें हम सब आपको बताएंगे। इसमें देखिए, इसमें जो प्रतिशत है, परसेंटेज, वो लेखपाल मेंस के लिए हमने पूरा प्लेलिस्ट बना रखा है, वहाँ पे पढ़ाया था, तो वहाँ से आप देख सकते हो। हम शुरुआत करेंगे एवरेज से। एवरेज के भी ऐसा है कि हम इसलिए इसको कह रहे हैं कि syllabus हमारा एक डेढ़ महीने में कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि इसका जो एग्ज़ाम डेट है वो पोस्टपोन होगा, यानी कुछ दिनों के लिए आगे बढ़ेगा। इसका रीज़न ये है कि फॉर्म भी ज़्यादा भरे गए हैं और जो फॉर्म का डेट है फिलअप का उसको भी एक्सटेंड किया गया है। जब एक्सटेंड किया जाता है तो उस स्थिति में ये निकल के आता है कि एग्ज़ाम का डेट जो होगा वो पोस्टपोन होगा, आगे बढ़ेगा। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं, आठवां सामान्य हिंदी है। सामान्य हिंदी में जो चीज़ें हैं सारी चीज़ें क्लियर दिया हुआ है, यानी पाँच क्वेश्चन होंगे पाँच नंबर के। नेक्स्ट है सामान्य अंग्रेजी, इसमें भी पाँच क्वेश्चन होंगे पाँच नंबर के। नेक्स्ट है रीजनिंग के, तो रीजनिंग के भी पाँच क्वेश्चन होंगे पाँच नंबर के। नेक्स्ट है करंट अफेयर, करंट अफेयर से दस क्वेश्चन रहेंगे दस नंबर के। और मैं ये करंट अफेयर के सारे क्वेश्चन हम अपने पीडीएफ के द्वारा आपका कराएंगे, उसमें सारे क्वेश्चन दस के दस क्वेश्चन इसी से मिल जाएंगे, आपको दूसरे जगह जाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि मैं पीईटी में बैठा भी था और उसमें पूरे करंट अफेयर दस में दसों सही किया था। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं। अब आ गया जीके का, स्टैटिक जीके के, तो इसमें दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस नंबर के। ठीक, नेक्स्ट है अपघटित हिंदी गद्यांश है, ये आपका दस नंबर का है। उसके बाद ग्राफ की व्याख्या और विश्लेषण है, यानी ये ग्राफ से संबंधित जो है डीआई से, डीआई से आपके बीस क्वेश्चन, यानी गणित का जो मेन पार्ट है पच्चीस नंबर के, वो पूछे जाएंगे। तो हम ये ग्राफ वाले या तालिका वाले जो होते हैं डीआई के क्वेश्चन, इनमें हम लगभग पचास से साठ क्वेश्चन करा देंगे प्रैक्टिस। अब प्रैक्टिस कराएंगे उसी से एग्जाम में पूछे जाएंगे, यानी उसी पे आधारित, उसी ट्रिक से, उसी बेस पे बताया जाएगा। इस तरह से हम आगाज शुरुआत करने जा रहे हैं पीईटी का, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अंक मिल सके। ठीक, अब यहाँ पे अंग्रेजी है, सामान्य अंग्रेजी की बात कर रहा, कहने का मतलब ये है कि जो पिछले पीईटी में बैठा होगा उसको समझ में आ गया होगा कि ज़्यादा डीपली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये हाई स्कूल और इंटर के लेवल पे पेपर बनेगा, यानी जो जनरली नॉलेज होती है वही एग्जाम में पूछे जा रहे हैं हर बार। थोड़ा इस पे ध्यान देने वाली चीज़ें हैं करंट अफेयर के और मैथ का, अगर दो संभाल लिए तो आपका ज़्यादा स्कोर आ सकता है। तो हम इसी के साथ आज विराम देते हैं और कल से शुरुआत करेंगे मैथ एवरेज और विज्ञान में भौतिक विज्ञान से। जैसा कि हम बता दिए हैं कि भौतिक विज्ञान में लगभग 600 क्वेश्चन है और सामान्य विज्ञान टोटल की बात करें तो 1800 प्रश्नों का ऐसा संग्रह है जिसमें से सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाएंगे। चाहे कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, आरआरबी, ग्रुप डी, एनटीपीसी, जो भी हो एग्जाम, सारे क्वेश्चन उसी से बनते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको हमारा जो बताया गया एडवाइज है, बताया गया जो syllabus है वो समझ में आ जाए। समझ में आ गया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।